हेलो दोस्तों वेल्कम टू आवर चैनल फार्फेक्ट पावर टूल्स माइसेल्फ आरेफ इकबाल आज आप लोग के सामने फिर से आ गए दोस्तों अम्पेर का ओल्डिंग मैसीन के बारे में बात करने यह है आपको तर्बो कमपनी का दोस्तों अम्पेर का इन्वाइटर ओल्डिंग मैसीन यह आपको डीसी में चलता है डीसी इन्वाइटर ओल्डिंग मैसीन होता है यह मैसीन का जो टेकनोलेजी है आपको वह पोडेक्टर अच्छा यह मेशिन के आपको जो है पावर है आपको 470 वाट इसका मॉडल नमबर जो है आपको मादूसो इंपूट पावर इंपूट पावर इसका जो होता है प्लास पुनड़ो पर्शिन पचास साड़ है जेट वान डास एसी दूसो कूड़ी भोल यह आपको रीड इंपूट कनेक्टेट 8.7 बिड इंपूट पर इंपूटे इंपूट क्या देए 4.7 आप आप कनेक्टर र्यंग और 35-120 नो लोड वोल्टेज 58 मैंशीन मैंशीन देमनेशन 300 नो इस्टार 115 इस्टार 280 कारेंट डेमो स्टेशन कारेंट डेमो स्टेशन है आपको 340, XW, 1500, XH300, गोज वल्ट, ग्रोज वेट इसका ओजन जो होता है आपको ग्रोज वेट 3.6 मनें एक कार्टुन, उट्न स्वब लेके 3 किलो 600 वेट है और इसका मैंशीन का जो नेट वेट है वो तीन किलो तीन सो है तो आभी फीचाच के बारे में आपको सारा चीज बताया है उसके बाद यहां पर एक बरकोड रहता है जिसको इसकेन करने के बाद कॉम्पनी का आर भी डीटिल सब निकाल जाता है तो आभी हम लोग यह मेशिन को अनबक्सिंग करके देखाएंगे कि अच्छा अनबक्सिंग करके देखाने के लिए उसका हम सुट करने में जो हमारा साहरता करना है भाई साब ने हम को एक काइची दिया है जिसके दुआरा ये मेशिन को अन्बक्सिंग किया जाएगा तो अभी हम लोग इसका अन्बक्सिंग करने का पॉसेस में है एक काइची दुआरा अन्बक्सिंग कर रहा है करें हमको मिला एक जो होल्डार इसमें ओल्डिंग लगा के लगाया जाता है ये मेशिन के अंदर लगाने बाला होल्डार से वायर से कॉंपलेट सेट उसके बाद जो है upstream देने εν के लिए गोफ एक हैं होल्डार के साथ हैं उसके और वार वे मैशीन क डिटेल्स कैसे आप ऐसे आपको मेशिन को यूज में ले ना है जो आप लोग इसको खाल देर सकते हैं अब रहा बाट मेशीन को चलाके देखाने का तो आप लोग को यह मेशिन अभी हम लोग चालू करके देखाएंगे इसका आप चाल रफ्तर देख सकते हैं देख रहा है बहुत इस अंदर एक दों बहुत खुश्चुरत स्मूतली साउन है जरा साउन नहीं है मेशिन के अंदर यहां वोल्टेज देख पा रहा है वोल्टेज को कि अब डाउन कर सकते हैं कि लिए वोल्टेज बढ़ा सकते लेकर नहीं अबतुम आप सबसे सोंग कर सकते हैं लास्ट आपको 220 ट्वेंटी एंप्यार से लेके आपको 203 तक चलेगा इसमें जो है आपको गिरीन सिग्नल देगा मेशीन में जो है नमेशीन ठीक है तो गिरीन सिग्नल देगा इसी दरा आप इसमें सारा सिस्टेम कर सकते हैं यह दोनों में जो है अपको प्लास माइनस में यह कैचर लगा के वोल्डिंग करना है जो लोग खरिता है वो लोग जानता है इस बारे में तो हम लोग का यह मैशीन को बहुत ही छोटा है जैसे बहुत उचा-उचा यह मरत में भारी भर का मैसीन लेकर काम करने मुश्किल होता है इस चीज को देखते हुए कंपनी ने छोटे के ऊपर बहुत मुझबुती का मैसीन निकाला है यह मैसीन को पर्चेज करने के लिए आपको पार्फेक्ट पावर टूल्स के स्वाप में आने के लिए गूगल मैप में लेने के लिए परफेक्ट पाउर टूल्स में आप संपक कर सकता हैं तो हम लोग को वीडियो को आगर आप लोग रेगुलारी देख रहा है तो लाइक कीजिए कोमेंट के मादम से हम लोग को बोलने का भूल रहेगा तो उसको संसोधन कीजिए और आज आप लोग आगर हम लो सब्सक्राइब करें जो नेक्स्ट वीडियो का नोटिफेशन आप लोग को पास पहुँच जाए तो आज इतना ही बता के हमारा ये वीडियो समप्त करने जा रहा है फिर बहुती जल्द नेक्स्ट दूसरा बहुती आप लोग का फाइदा मान अकडशिनियों कोई पोड़ के लिए बाइ बाइ